जय हिंद। आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि NCC Exam में A Grade लाने के लिए आप लोग कहां से Prepration करें। तो आप लोग सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और आप लोग यहां पर सर्च करेंगे Tejas N C C army dot com. मैं आप लोग को बता दूं, अगर आप लोग Tejas N C C army dot com website से Prepration कर लेते हैं, इस पर अपलोडेड सारे टॉपिक वाइज नोट्स और मॉडल पेपर याद कर लेते हैं तो आपको NCC Exams में A Grade लाने से कोई नहीं रोक सकता, चाहे वो A Certificate हो, बी Certificate हो या सी Certificate. तो आप लोग गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और सर्च करेंगे Tejas N C C army dot com और फिर आप लोग ओके कर देंगे। तो आप लोग के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, मतलब वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि आप लोग को याद क्या करना है। जैसे देखिए ये टॉपिक वाइज है, ये फर्स्ट है introduction to infantry weapons and equipments, ये है field craft and battle craft, next है map reading, armed forces, obstacle training. तो ये सारा मैंने एक एक टॉपिक करके नोट्स बनाया है और उसको मैंने इस पर अपलोड कर दिया है। आपको अब नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आपको कॉपी तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पर क्वेश्चन और आंसर दोनों अवेलेबल करा दिया है। आप लोग जब चाहे इसको ओपन करके आप लोग याद कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग इस वेबसाइट को आप लोग सबसे नीचे में आएंगे और आप लोग इसको फॉलो कर लेंगे, ताकि इस पर जो भी नया अपडेट किया जाए, जो भी नोट्स डाला जाए, आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ पर नीचे में आप लोग देखिए, यहाँ पर फॉलो का ऑप्शन होगा, तो सारे लोग सबसे पहले इसको फॉलो कर लेंगे ताकि जो भी नया अपडेट किया जाए आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ पर नीचे में देखिए, यहाँ पर फॉलो का ऑप्शन है। अभी मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। जैसे मैंने अनफॉलो अभी कर दिया, तो देखिए यहाँ पर फॉलो का ऑप्शन है, तो आप लोग फॉलो पर क्लिक करके इसको फॉलो कर लेंगे। फिर आपका ईमेल आईडी मांगता है, अगर आपका जीमेल मोबाइल में लॉगिन होगा तो ऑटोमेटिक फॉलो हो जाएगा। आप लोग फॉलो कर लेने से आपको ये बेनिफिट होगा कि जो भी इस पर नया अपडेट यानी नया नोट्स डाला जाएगा अब तक नोटिफिकेशन मिल जाएगी। मैं आपको बता दूं आपको कौन कौन से Prepration करना है, ये आप लोग देखिए। अभी मैं आपको एक एक करके सारा जानकारी दूंगा, चाहे आपको A Certificate Exam देना हो, बी Certificate या सी Certificate. ये देखिए आपको मिलिट्री हिस्ट्री, इसके बाद एक और टॉपिक का बचा हुआ है communication, last topic. Total topic तेरह से चौदह टॉपिक है NCC में, उतने ही आपको याद करने होते हैं। इसमें, इसमें कोई अलग से बुक्स नहीं आती। अगर आप NCC का बुक से Prepration करोगे तो आप मुश्किल से एग्जाम पास कर पाओगे, अच्छा ग्रेड की तो छोड़ दो, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत कम दिया है। और NCC में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन दो सौ से ढाई सौ भी है, उतना ही में से हर साल साठ से सत्तर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। अलग से इसमें क्वेश्चन नया क्रिएट नहीं होता। बस आपको दो सौ से ढाई सौ क्वेश्चन आप याद कर लो, और चाहे A Certificate हो, बी Certificate हो, सी Certificate, A Grade आपका हंड्रेड परसेंट आएगा। तो देखो जैसे मिलिट्री हिस्ट्री है, मैं आपको ओपन करके बताता हूँ कि इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितना है, इतना ही में से हर साल एग्जाम में पूछा जाता है।
अभी आप लोग देख लो, ये देखो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है, पांच परमवीर चक्र विजेताओं का नाम लिखो। तो मैंने आंसर भी बता दिया है, मैंने सारा क्वेश्चन और आंसर दोनों बताया हूँ। मतलब आपको कोई मेहनत नहीं करना, बस आपको याद करना है। इतना तो आप कर ही सकते हो अगर आपको एग्जाम में पास करना है, NCC का बेनिफिट लेना है तो। और इसमें देख लो total number of question military history से कितना है, ये देख लो लास्ट सात है। लास्ट में मैंने थैंक्स जय हिंद कर दिया, मतलब इसके बाद अब क्वेश्चन नहीं है। सेवेंथ है फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ की जीवनी पर दस लाइन लिखे। मतलब मिलिट्री हिस्ट्री से केवल सात क्वेश्चन से ही हर साल रिपीट करते रहता है क्वेश्चन, मतलब इन्हीं सात में से। नेक्स्ट टॉपिक जैसे देख लो, ये है introduction to infantry weapons and equipments, जिससे कि फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन हर साल एग्जाम्स में आता है। इसको ओपन करके देख लेते हैं, मैं आपको दो तीन टॉपिक ओपन करके दिखा देता हूँ कि कितना कितना क्वेश्चन है। मतलब किसी में भी पंद्रह से मैक्सिमम होगा तो पंद्रह अठारह बीस से ज़्यादा नहीं है, मैक्सिमम में तो सात आठ ही है। अभी आप देख लो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, इन्फेंट्री सेक्शन में कौन कौन सा हथियार होता है। इसका भी मैंने मतलब मैं सारे क्वेश्चन का आंसर बताया हूँ, आपको कोई मेहनत नहीं करनी, बस आपको याद करना है। और एक काम और आप लोग कीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स और जूनियर और सीनियर को भी जिनको इसके बारे में जानकारी नहीं है या फिर जिन्हें एग्जाम देना है, आप लोग उनको भी Tejas N C C army dot com website के बारे में बता दीजिएगा, Tejas N C C army YouTube channel के बारे में बताइएगा और Tejas N C C army app के बारे में बताइएगा। तो बहुत सारे कैडेट ऐप डाउनलोड और ऐप के बारे में पूछ रहे थे, तो आप लोग अभी ऐप से Prepration ना करें। अभी आप मतलब आप लोग वहाँ से पढ़िएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ऐप पर सारा डाटा अवेलेबल नहीं है, उसमें कुछ टेक्निकल इशू आ गया है, तो उसके बाद का मैं डाटा सारा वेबसाइट पर ही अपलोड कर रहा हूँ। मतलब ऐप पर पाँच छः टॉपिक का ही नोट्स अपलोड कर पाया हूँ, लेकिन वेबसाइट पर सारे टॉपिक का नोट्स अपलोडेड है। तो आप लोग वेबसाइट से ही अभी Prepration करें। इसमें भी देख लीजिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितना है, थैंक्स जय हिंद आ गया। इसमें भी आठ ही है total number of question introduction to infantry weapons and equipments में। आठवां क्वेश्चन है, भारतीय सेना के इन्फेंट्री यानी पैदल सेना बटालियन के दो बटालियन सपोर्ट वेपन हथियार के नाम लिखें। तो इसका भी मैंने चार का चार नाम बता दिया हूँ, कोई भी दो का लिख देना है। तो इस तरह से किसी भी टॉपिक में मतलब पंद्रह सोलह से क्वेश्चन ज़्यादा नहीं है और चौदह से पंद्रह टॉपिक है, मतलब टोटल मतलब ढाई सौ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होगा, कम ही होगा। नेक्स्ट देखिए मैप रीडिंग है, नेक्स्ट है आर्म्ड फोर्सेज, फिर है टॉपिक ऑब्स्टिकल ट्रेनिंग, फिर है environment awareness and community development. तो आप लोग को सारे टॉपिक का एक एक करके सारे का याद कर लेना है। मतलब आप रोजाना एक घंटा भी पढ़ते हो तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। अभी बी Certificate Exam में भी पंद्रह से बीस दिन का टाइम है और सी Certificate वालों के लिए एक महीना से टाइम बचा हुआ है। तो इतना टाइम इनफ आप लोग मेरे बताए अनुसार Prepration करते हो तो। और बाकी मैं ड्रिल और प्रैक्टिकल का भी वीडियो मैं आप लोग को अभी अवेलेबल करा दूंगा। मैंने सर से रिक्वेस्ट किया है तो सर ने बोला है कि मैं आपको टाइम दे दूंगा और मैं वीडियो बना के चैनल पर अपलोड कर दूंगा। और यहाँ से फिर आप लोग नेक्स्ट पेज पर क्लिक करेंगे, मतलब सेकंड पेज। इस तरह से आप लोग सारे जितने भी टॉपिक वाइज नोट्स अपलोडेड है सबको याद कर लेंगे। और फिर मॉडल पेपर, बी Certificate का भी एक मॉडल पेपर अपलोड किया हूँ, सी Certificate के लिए दो मॉडल पेपर और A Certificate के लिए एक मॉडल पेपर है। नेक्स्ट आप लोग देख लीजिए, अभी मैं आपको मॉडल पेपर के बारे में बता देता हूँ, मतलब आप लोग नेक्स्ट पेज क्लिक कर करके आप लोग सारे टॉपिक का याद कर लेंगे। अभी मैं आप लोग को मॉडल पेपर के बारे में अभी जानकारी दे देता हूँ, A Certificate वालों का, बी और सी दो तीनों का। अभी आप लोग देखो ये NCC C certificate model paper part one है, मतलब एक मॉडल पेपर को दो पार्ट में अपलोड किया हूँ। तो आप लोग सी Certificate वाले इसको याद कर लेंगे। ये पार्ट वन मॉडल पेपर है, मतलब एक ही मॉडल पेपर का फर्स्ट पार्ट है। आप लोग देख लो, ये सी Certificate का है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, पीछे मुड़ में खाली स्थान तरफ से। मतलब आप इतना सोच लो कि मैंने जितना क्वेश्चन आंसर आपको बताया हूँ, चाहे वो टॉपिक वाइज नोट्स में हो या मॉडल पेपर में, ये सारे क्वेश्चन कभी ना कभी एग्जाम्स में पूछे गए हैं और फिर आगे भी यही पूछे जाएंगे। मतलब 2021 में भी पूछे जाएंगे, 22 में भी और 20 में भी इसी में से पूछे गए हैं। मतलब हमेशा यही क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, अलग से कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। इसमें देख लो मैंने सारे का क्वेश्चन आंसर सारा बता दिया हूँ, मतलब आपको बस याद करने की ज़रूरत है। और आप लोग अपने फ्रेंड्स जूनियर सीनियर को जरूर बताएंगे Tejas N C C army dot com website के बारे में, और सारे लोग वेबसाइट को जरूर फॉलो कर लेंगे। आप नहीं फॉलो करोगे तो आपका लॉस होगा, कोई नया अपडेट किया जाएगा तो आपको पता नहीं चल पाएगा। वैसे आप अगर फॉलो कर लेते हो तो जो भी नया अपडेट इस पर किया जाएगा, नया टॉपिक वाइज या फिर मॉडल पेपर अपलोड किया जाएगा, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ये रहा NCC C certificate part two, वो पार्ट वन था और ये पार्ट टू है। तो आप लोग मॉडल पेपर भी पूरा याद करेंगे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है topic wise notes, model paper आप लोग लास्ट में याद करेंगे। पहले आप लोग एक एक टॉपिक का क्लियर कर लेंगे, फिर उसके बाद मॉडल पेपर। लोग देख लो ये थर्टी एट नंबर से है, उत्तर के विभिन्न प्रकार क्या हैं। इसके बाद ये लास्ट तक है, यहाँ आ गया, thanks जय हिंद आ गया। ये देखो टोटल फिफ्टी फाइव क्वेश्चन। अभी मैं बी Certificate का बता देता हूँ। ये देखो ये बी और सी दोनों के लिए, मैंने बताया था आपको सी Certificate के लिए दो मॉडल पेपर है। ये बी Certificate और सी Certificate दोनों के लिए, मतलब ये स्पेशली बी के लिए है और सी वाले भी इसको जरूर याद करेंगे। अभी नेट थोड़ा स्लो हो गया था तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये सी वालों के लिए भी क्यों है। ये देखो यहाँ पर fifty to sixty percent question are always same in B certificate exam. तो बी Certificate अगर आपको केवल पास करना है, मतलब अच्छा ग्रेड नहीं लेना है, तो आप लोग केवल इसको भी पढ़ के एक मॉडल पेपर याद करके आप लोग एग्जाम पास कर सकते हो। और अगर अच्छा ग्रेड से पास होना चाहते हो तो फिर तो आपको सारे टॉपिक वाइज नोट्स याद करने होंगे। और सी Certificate वालों को भी बता दूं कि बी Certificate में तो fifty to sixty percent question हमेशा आएंगे इस मॉडल पेपर से, केवल सिंगल मॉडल पेपर से। और सी Certificate में भी इससे thirty to forty percent question same आते हैं, हमेशा आएंगे। तो सी Certificate वालों को भी ये मॉडल पेपर पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। अब बच गया A Certificate, तो A Certificate वालों को भी मैं बता देता हूँ, ये A Certificate का मॉडल पेपर है। तो A Certificate वालों का एग्जाम बहुत ही ईजी होता है। अभी बहुत सा जगह पिछले बार भी एग्जाम दिया था लोग। और बी Certificate वालों, बी Certificate का तो कुछ कैडेटों ने कमेंट किया कि सर मेरा अपने बटालियन में सबसे हाईएस्ट नंबर है, मतलब आउट ऑफ 500 432 मार्क्स लाने वाले कैडेट्स हैं Tejas N C C army dot com website और Tejas N C C army YouTube channel से Prepration करके। तो अब आप लोग देख लो, आपको टॉप करना है तो आप लोग यहाँ से Prepration करो।
इस बात की गारंटी है कि आपका A Grade तो एकदम गारंटी आएगा। अब टॉप करना आपकी मेहनत पर है, अगर आप सारा question answer A to Z याद कर लेते हो अच्छे से तो आप आसानी से टॉप भी कर सकते हो। ये A Certificate का है, A Certificate का एकदम बहुत ईजी होता है, इसमें से seventy to eighty percent question हमेशा आएंगे। तो आज का वीडियो स्पेशली इसीलिए था, और मैं आप लोग को ड्रिल का भी वीडियो अपलोड कर दूंगा कि किस तरह से ड्रिल टेस्ट होता है, प्रैक्टिकल टेस्ट में कौन-कौन सा क्वेश्चन होता है। मैं आपको फिर से मैं आपको बता दूं कि आप लोग वेबसाइट को सबसे लास्ट में इधर आके आप लोग वेबसाइट को फॉलो ज़रूर कर लेंगे, ताकि जब भी नया अपडेट इस पर या नया मॉडल पेपर कुछ भी डाला जाए तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अपने सारे फ्रेंड्स जूनियर सीनियर को आप लोग Tejas N C C army dot com website के बारे में बताएंगे, यहाँ से फॉलो का ऑप्शन है, और Tejas N C C army YouTube channel के बता-, बारे में बताएंगे। और आप लोग ऐप भी डाउनलोड कर लेंगे, आप लोग ऐप से भी पढ़ेंगे जितना डाटा उस पर है, लेकिन ऐप पर कम डाटा अपलोड हो पाया है। अभी दो चार महीने में ऐप भी ठीक हो जाएगा, पूरी तरह से काम करने लगेगा। तो आप लोग Tejas N C C army dot com website से ही भी Prepration करेंगे और आप लोग फॉलो जरूर कर लेंगे। मैं आपको बता दूं कि आप लोग अपने फ्रेंड्स जूनियर सीनियर को जरूर इसके बारे में बताएंगे, ताकि सारे लोग A Grade से एग्जाम पास करें। मतलब अगर आप किसी का हेल्प करते हो तो कहीं ना कहीं आपको भी उसका बेनिफिट मिलता है, इसलिए सभी का मदद करना चाहिए। आपके कारण अगर किसी का भला हो जाए तो इसमें क्या दिक्कत है, और उसका बेनिफिट कहीं ना कहीं आपको ज़रूर मिलेगा। आपकी सोच अच्छी होगी, आपको फ़ायदा होगा, और सामने वाला भी जब आप उसकी हेल्प करोगे तो कभी ना कभी आपको भी ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी हेल्प करेगा। तो आज का वीडियो स्पेशली इसलिए मैंने किया था कि आप लोग Tejas N C C army dot com website से ही अभी Prepration करें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।